Hello everyone, welcome back to another video. तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दो हज़ार चौबीस का इंटरनेशनल Dropshipping में प्रोडक्ट रिसर्च कैसे करें उस मेथड के ऊपर। तो प्रीवियस मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाया जिसमें मैंने बहुत सारे स्ट्रेटेजीज वगैरह आपको दिखाया कि कैसे कैसे प्रोडक्ट रिसर्च करें, लेकिन टाइम टू टाइम क्या होता है, जो हम लोग टूल्स वगैरह यूज़ करते हैं वो सब अपडेट होते हैं और साथ में जो हमारा स्ट्रेटेजी है उसको भी चेंजेस करना पड़ता है। तो जिस कारण से ये वीडियो फिर से मैं बना रहा हूँ और इस बार जो मैं मेथड दिखाऊंगा इसमें बहुत सारे अलग अलग फीचर्स ऐड हो चुके हैं, जिससे जो हमारा जो तरीका है ना वो बहुत ही सिंपल हो चुका है अभी। तो क्या स्ट्रेटेजी है, क्या क्या नया टूल्स ऐड हुआ है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा कंप्यूटर के स्क्रीन में, और कंप्लीट हम लोग थोड़ा देखेंगे कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ है और क्या क्या फीचर्स प्रोवाइडेड है जो टूल्स या मैं यूज़ करता हूँ जनरली। उसमें आपको पता ही है, मेरे पुराने वीडियोज़ अगर देखते हो तो कि मैं किस निश में वर्क करता हूँ और मेरे टूल्स कौन से जो मैं प्रोडक्ट रिसर्च के लिए यूज़ करता हूँ, वो सब चीज़ें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो में और सारा चीज़ डिटेल्स में आप लोगों को दिखाता हूँ। तो अभी मैं आ चुका हूँ कंप्यूटर के स्क्रीन में। जो यहाँ पे मैं टूल यूज़ करूँगा, जैसे आप देख रहे हो ये है Minea. तो Minea ही मैं यूज़ करता हूँ, लेकिन यहाँ पे जो न्यू चीज़ इंट्रोड्यूस हुआ ना उसके रिगार्डिंग बात करते हैं। तो सबसे पहले देखिए एक एक करके मैं आगे बढ़ूंगा। सबसे पहले ऊपर आप देख सकते हो सक्सेस राडार। तो सक्सेस राडार में जैसे ही क्लिक करूंगा तो ये क्या होगा ना, तो जैसे कि यहाँ पे देखिए ये टाइमिंग मैंने देखा है कि पहले कुछ और था, अभी चेंज हो चुका है। जैसे यहाँ पे एट आवर्स है, तो एट आवर्स बाद क्या होगा ना, ये जो पूरा लिस्ट है वो रिफ्रेश हो जाता है। अभी कुछ देर पहले जब मैंने खोला था तो वो लाइक वन आवर बचा हुआ था, तो अभी जैसे ही वो वन आवर खत्म हुआ, अभी यहाँ पे फिर से एट our का काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे क्या है ना, आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलेंगे और सबसे पहले देखिए लैंग्वेज अगर देखोगे आप तो उससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि ये प्रोडक्ट किस कंट्री में सेल हो सकता है। और बाकी इनका जो Minea स्कोर वगैरह है ना, मैंने देखा है वो अच्छा ही रेट करते हैं प्रोडक्ट्स को। और मैक्सिमम जो प्रोडक्ट मैंने देखा है यहाँ पे थोड़ा सा यूनिक टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, जो पहले के लाइक जो सेचुरेटेड प्रोडक्ट है ना वैसे टाइप के नहीं होते। हाँ वो टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, लेकिन वो एग्जैक्ट प्रोडक्ट नहीं है जो कि अभी सेचुरेटेड हो चुका है। तो इसलिए इसमें क्या है ना, हम लोग बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट कभी ढूंढ पाते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक नॉर्मली आपको दिखा देता हूँ कोई प्रोडक्ट, तो एक बार देखता हूँ मैं क्या है ये प्रोडक्ट। तो ये जहाँ तक मुझे दिख रहा है कि ये फ्रांस में सेल हो रहा है और पिंटरेस्ट एड के थ्रू सेल हो रहा है, राइट। तो ऐसा एक प्रोडक्ट था, मुझे अभी भी याद है, विनिंग प्रोडक्ट था जिसमें ऐसे दो लिक्विड आता था, तो वैसे टाइप का ये प्रोडक्ट है। और अगर सी मोर में हम लोग क्लिक करेंगे तो इसका थोड़ा और डिटेल्स हमें पता चलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये फ्रांस में सेल हो रहा है। तो लेकिन अगर ये अगर विनिंग एड्स मिल गया इस प्रोडक्ट का तो हम लोग इसको सेल कर सकते हैं इसमें भी, लाइक यूएसए में भी। तो जैसे कि देखिए अभी इनका सबसे बेटर चीज़ क्या है ना Minea का, जैसे इस प्रोडक्ट के अंदर गया मैं, नीचे देखिए हमें एक वीडियो भी मिल गया, राइट। और उसके बाद देखिए टॉप स्टोर, बाकी स्टोर भी मुझे मिल गए। वैसे अभी एक ही स्टोर है लेकिन बाकी स्टोर भी मिल गया।
तो ये जो प्रोडक्ट है ये जहाँ तक मुझे लग रहा है ये तो शायद कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट है नहीं, क्योंकि दिखने में थोड़ा अजीब सा ही प्रोडक्ट है। थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा तभी पता चलेगा, क्योंकि फ्रांस में लिखा है ना, फ्रेंच में, तो पता नहीं चल रहा मुझे। लेकिन कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग तो प्रोडक्ट है। तो इसको मैं क्या करता हूँ ना, सेव कर लेता हूँ। मेरा एक ये है फोल्डर बना लिया था मैंने, उसमें सेव कर लिया मैंने। थोड़ा रिसर्च करूंगा, इसके अंदर जाऊंगा। लेकिन इन्होंने क्या किया ना, थोड़ा मुझे रिकमेंडेशन दे दिया है। मतलब रिकमेंडेशन से भी कभी कभी क्या होता है ना, हमें अच्छा खासा मिल जाता है प्रोडक्ट्स। जैसे कि देखिए ये मुझे मिल रहा है, वही प्रोडक्ट है और यहाँ पे वो है। अच्छा, अभी थोड़ा सा आइडिया लग रहा है मुझे। तो ये एक वाटर बॉटल है जिसमें ऊपर हम लोग कुछ लगा सकते हैं, चीज़ रख सकते हैं, और साथ में ये लाइक फिल्टर जैसा कुछ है। तो इंटरेस्टिंग लग रहा है प्रोडक्ट, तो इसके ऊपर थोड़ा रिसर्च तो करूँगा मैं क्या है। तो ये तो एक हो गया चीज़ लाइक मेथड। बाकी देखिए इसमें बहुत सारे अलग अलग इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है, पता नहीं कब कौन सा आपको मिल जाए। और ये जैसे ही रिफ्रेश होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि एट आवर्स बाद रिफ्रेश हो जाता है, तो हो सकता है कि और भी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट इसमें आ जाए। तो ये तो एक मेथड हो गया। मैं अभी दूसरा मेथड दिखाता हूँ जो कि इन्होंने रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है, उसमें एक और एक फीचर, वो है मैजिक सर्च। ऊपर जैसे आप देख रहे हो, तो जो भी हमें प्रोडक्ट मिला, जैसे नॉर्मली अभी क्या मुझे पता चला, filter water bottle, right, filter water bottle, ये प्रोडक्ट तो मैं अभी आ, मतलब ऐसे डायरेक्टली सेल नहीं करूंगा, लेकिन फॉर एग्जांपल मैंने सर्च किया, देखता हूँ क्या आता है। तो देखिए मतलब बहुत सारे जो भी कैटेगरी है ना इस कीवर्ड का, उसके रिगार्डिंग जो भी प्रोडक्ट है वो सारे आ गए मेरे पास। तो ऐसे करके हम लोग को और भी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स मिल सकते हैं, राइट। तो इसमें देखिए एक और एक फिल्टर है कि हमें अगर देखना कि फेसबुक में कौन कौन से प्रोडक्ट चल रहे हैं वो आ जाएगा, पिंटरेस्ट में कौन से है और टिकटॉक में कौन कौन सा है। और दो एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो बहुत ही अच्छा चीज़ है इनका, वो है इनका न्यूली इंट्रोड्यूस्ड ये फोटो सर्च। तो फोटो सर्च वाला जो बटन है ना, उसमें क्या है, कोई भी फोटो अगर आप डालोगे, फॉर एग्जांपल मैं अपना जो Dropshipping है उसमें से लाइक कोई एक प्रोडक्ट का फोटो डाल देता हूँ जो कि लाइक मैंने लास्ट ईयर सेल किया था। तो ये थोड़ा ग्लो स्क्रंचेस करके था ये वाला प्रोडक्ट। तो देखिए इसके जितने भी अभी सेल्स वगैरह है ना, जो एड्स वगैरह है वो सारे आ गए। उसमें देखिए मुझे और एक अच्छा प्रोडक्ट मिला, ये वाला प्रोडक्ट दिखने में तो अच्छा लग रहा है। तो वही चीज़ है, अब जितना हम लोग, ये देखिए ये वाला प्रोडक्ट जो मैं बता रहा था, इसमें अच्छा खासा ये है, व्यूज़ भी है। तो ये फिल्टर लगा के और थोड़ा डिग डाउन कर सकते हैं हम लोग, और बाकी तो डायरेक्टली हम चेक भी कर सकते हैं कि नया नया प्रोडक्ट जब आते हैं। उसके बाद अभी और एक इम्पोर्टेंट मेथड है वो मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं इनके जो मेन डैशबोर्ड है उसमें चला गया। मेन डैशबोर्ड में जाने के बाद देखिए यहाँ पे ये जो ऑप्शंस है ना, ये hundred winning product, sale on Facebook, उसके बाद टिकटॉक, और ये जो ई कॉमर्स के स्टोर है, ये मुझे बहुत ज़्यादा मतलब अच्छे लगे। ये जो तीन जो बैनर है वो, इसमें जाके इतने अच्छे अच्छे प्रोडक्ट मिलते हैं ना कभी कभी, मतलब आप मतलब देख सकते हो अगर खुद जाके। बाकी इसके अलावा भी एक मेथड है जो कि है ये ऊपर वाला जो ऐड है उसमें जाके, और ये मेथड है मैं जो पहले यूज़ करता था, जिसमें मैं क्या करता था, इनका देखिए एक सबसे पहले तो चीज़ है इस Dropshipping वाला ऑफ बटन है, इसमें जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो सिर्फ Dropshipping वाले प्रोडक्ट्स ही आएंगे मेरे पास। उसके बाद इसमें जैसे कंट्री है उसमें मैं लगा लूँगा, फॉर एग्जांपल नॉर्थ अमेरिका लगा दिया तो नॉर्थ अमेरिका के जो Dropshipping प्रोडक्ट्स वगैरह सेल कर रहे हैं वो आ जाएगा। उसके बाद टारगेटिंग ऑडियंस में भी जा सकता हूँ मैं, या फिर मैं क्या करता हूँ नॉर्मली डेज के साथ खेलता हूँ, जैसे पिछले साल का सेम टाइम में क्या प्रोडक्ट सेल हो रहा था वो देखता हूँ, फर्स्ट दिन लास्ट दिन का डेट डाल के। तो ये एक बढ़िया मेथड है जिसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बहुत ज़्यादा बना के रखा है, वो पुराने वीडियोज़ मेरे देख लेना। लेकिन अभी के टाइम पे आज जो मैं देख रहा हूँ वो ए आई बेस्ड, जो इनका जो ए आई बेस्ड सर्च है ना वो दिखा रहा हूँ मैं, जैसे मैजिक सर्च हो गया, सक्सेस राडार हो गया, उसमें जाके। और एक चीज़ दिखा देता हूँ इसमें और क्या क्या फैसिलिटीज़ है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी कुछ रिकमेंडेशंस है फेसबुक, पिंटरेस्ट और टिकटॉक के टेन बेस्ट प्रोडक्ट का आज दिन का। तो जैसे पहला पहला प्रोडक्ट में मैं चला गया, तो ये जो प्रोडक्ट है इसमें एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले तो ये एक यूनिक प्रोडक्ट है और ये सेल हो रहा है, इसी कारण से यहाँ पे आया। जैसे कि अगर मैं थोड़ा नीचे जाता हूँ, यहाँ पे देखिए ये दिखा रहा है कि इसमें जो एंगेजमेंट आ रहा है ना एड्स में उसका, और अगर देखूँ मैं, देखिए ग्यारह मार्च तक इसका एंगेजमेंट आ रहा है, मतलब क्या है ये प्रोडक्ट चल रहा है अभी भी, लाइक एक ग्रोथ है इसमें, राइट। तो ये प्रोडक्ट चल रहा है, तो हो सकता है इस प्रोडक्ट को हम लोग अगर सेल करेंगे हमें भी सेल आ जाए, सेम टू सेम अगर इनका क्रिएटिव वगैरह को हम लोग यूज़ करेंगे। ऐसा नहीं कि इनका डायरेक्ट क्रिएटिव को यूज़ कर लेंगे, दो तीन क्रिएटिव को, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक वीडियो है, नीचे जाऊंगा तो इनका मैजिक सर्च में देखिए और भी बहुत सारे वीडियोस आ गया, और इन वीडियोस को हम लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे डाउनलोड का बटन भी है, डाउनलोड करके दो तीन वीडियोज़ को मर्ज करके हम लोग एक एड बना सकते हैं। और इनका जो वेबसाइट है अगर देखें तो नीचे देखिए ज़्यादातर ऑडियंस जो है ना वो स्पेन से है। तो मैं ये चीज़ चीज़ में मतलब बिलीव रखता हूँ कि यूरोपियन कंट्रीज बहुत अच्छा है Dropshipping प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए, शिपिंग टाइम भी अच्छा मिलता है और मतलब कॉस्ट पर परचेज भी बहुत कम मिलता है। इसलिए मेरा भी मैक्सिमम ऑडियंस यूनाइटेड किंगडम से आता है। तो ये हम लोग यू एस ए में भी ट्राई कर सकते हैं और चाहे तो यू के में भी, भी ट्राई कर सकते हैं। और तो बाकी अगर इनके प्रोडक्ट पेज में जाए तो देखते क्या आता है यहाँ पे। तो ये देखिए इनका प्रोडक्ट पेज, वो जो प्रोडक्ट सेल कर रहे थे वो लोग, और बेसिक सा वेबसाइट है लेकिन सेल हो रहा था जिस कारण से ये लोग एड रन कर रहे होंगे आ, इतने दिन से। तो इसीलिए स्ट्रेटेजी तो सही है, लाइक इसके थ्रू हम लोग जा सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। और बाकी बस यही था इस वीडियो में, बहुत सारे चीज़ें मैंने दिखा दी आपको, बहुत सारे अलग अलग मेथड है। बस आपको क्या करना है, एक एक्सेल फाइल मेंटेन करना है जिसमें आपको प्रोडक्ट्स वगैरह लिख के रखना है, और प्रोडक्ट्स वगैरह लिख के रख के एक एक करके आपको टेस्ट होके आगे बढ़ना है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं ऐड करना चाहता हूँ इसमें, जो भी प्रोडक्ट हम लोग ढूंढेंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर आप ड्रॉपशिपर हो, न्यू ड्रॉपशिपर हो, आपने अभी तक मतलब एड्स वगैरह रन नहीं किया है और कभी विनिंग प्रोडक्ट आपको मिला नहीं है, तो उस केस में मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप ऐसा प्रोडक्ट सेल करो जिसको आप पैंतीस से पचास डॉलर के आसपास सेल कर पाओ। उसके बीच में ऐसा ना हो कि पचास डॉलर से ऊपर हो आपका सेलिंग प्राइस या फिर पैंतीस या तीस डॉलर से नीचे हो। तो इसका मेन रीज़न क्या है, आप जो भी प्रोडक्ट सेल करोगे उसका मिनिमम जो प्रॉफिट मार्जिन है, profit margin in the sense at cost आपको नहीं देखना है, आपको देखना है कि प्रोडक्ट का सोर्सिंग प्राइस क्या है और प्रोडक्ट को आप कितने में सेल कर रहे हो। शिपिंग चार्ज अगर आप लगा रहे हो तो शिपिंग चार्ज को ऐड कर लेना से शिपिंग सेलिंग प्राइस में, तो उनका जो डिफरेंस है वो ट्वेंटी डॉलर के आसपास होना चाहिए, एटीन डॉलर मिनिमम से मिनिमम, और ट्वेंटी से अबव रहा तो तो बहुत ही अच्छा है। तो ये दो दो चीज़, एक है प्रोडक्ट का जो सेलिंग प्राइस है वो थर्टी से फिफ्टी डॉलर, कभी कभी हम लोग थर्टी डॉलर प्लस शिपिंग करके थर्टी फाइव कर लेते हैं, या फिर थर्टी डॉलर से फिफ्टी डॉलर और profit margin minimum twenty dollar रख लो। अगर वो ये स्ट्रेटेजी करोगे तो आप लॉन्ग टर्म में लॉस में नहीं जाओगे। नहीं तो क्या होगा, कभी कभी ऐसा प्रोडक्ट आप मान लो चूज कर लिया जिसको आप ट्वेंटी डॉलर में सेल करोगे, भले ही वो प्रोडक्ट आपको पाँच डॉलर में मिल जा रहा हो सोर्सिंग, लेकिन ट्वेंटी डॉलर में सेल करोगे तो हो सकता है लॉन्ग टर्म आप प्रॉफिटेबल ना जा पाओ, क्योंकि बाकी आपको प्रॉफिट कितना ही बचेगा, फिफ्टीन डॉलर, और उसके बाद जो चार्जेस वगैरह कट के फिफ्टीन डॉलर से भी नीचे बचेगा प्रॉफिट, राइट। तो वो जो पैसा है ना उससे हो सकता है कि एड रन करके आपको कॉस्ट पर परचेस ना मिले, जिस कारण से थोड़ा सा ज़्यादा रहना बेटर है इनिशियल स्टेज में। और अगर आप थोड़ा भी मतलब आपको पता है कैसे क्या चीज़ करते हैं, तब तो आप उन्नीस डॉलर या फिर आप नाइन्टी हंड्रेड डॉलर के प्रोडक्ट से भी प्रॉफिट कमा सकते हो, क्योंकि उस समय क्या होता है हम लोग अपसेल वगैरह करते हैं, हमारा रीटारगेटिंग अच्छा होता है, वो सब चीज़ें। तो ये था पूरा जो प्रोडक्ट रिसर्च मेथड है वो। इसमें जो स्ट्रेटेजी है बहुत ही सिंपल हो चुका है, जैसे आपको मैंने दिखाया कि कुछ फीचर्स जो ऐड हुए इसमें, ये मैजिक सर्च वाला या फिर जो इनके जो एक लिस्ट आता है जिसमें नए नए प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस होते हैं पर आवर बेसिस में, तो वो मेथड के कारण क्या होता है ना, कोई जो प्रोडक्ट है वो निकाल पाना जो करेंटली रनिंग है। जो मेरा मेन स्ट्रेटेजी था कि मुझे ऐसा प्रोडक्ट चाहिए जो कि करेंटली मार्केट में सेल हो रहा हो अच्छा, जो पहले मैं दूसरे मेथड से करता था वो ट्रैकिंग वगैरह लगा के, लेकिन अभी के केस में क्या है ना, वो जो इनका जो लिस्ट आ जाता है एक, उससे बहुत ही ईजी हो जाता है ऐसे प्रोडक्ट्स को ढूंढना। और उसके बाद वैसे प्रोडक्ट अगर एक बार अगर मिल जाए तो उन स्टोर्स को कभी कभी हम लोग ट्रैक करके उन उनमें जो न्यू प्रोडक्ट्स वो लोग इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ना, उसके थ्रू नया नया प्रोडक्ट की तरफ भी जा सकते हैं। तो बस यही चीज़ है, आपको हमेशा क्या करना है, multiple for example ten different products निकालना है, टेन प्रोडक्ट्स का एक थंब रूल बना लेना है आपको कि ये ये प्रोडक्ट ही मैं टेस्ट करूंगा और इतना इतना बजट ही मैं एलोकेट करूंगा, तब जाके आप आ, कोई ना कोई ऐसा प्रोडक्ट आपको निकल के आ जाएगा जो आपको सक्सेस देगा। ऐसा नहीं कि आपको रैंडम सा कितना भी अलग सा स्पेंड करो, एक में आपने हंड्रेड डॉलर स्पेंड कर दिया, एक में पचास डॉलर, ऐसे नहीं करना, एक स्ट्रेटेजी के साथ ही आगे बढ़ना है। ये सब चीज़ों के रिलेटेड अगर फ्यूचर में आपको वीडियो चाहिए स्ट्रेटेजी में कि कैसे विनिंग प्रोडक्ट में हम लोग एड स्पेंड करें, तो बताना, न्यू न्यू वीडियो भी लाऊंगा इसके ऊपर। तो बस यही था इस वीडियो में। Thank you for watching and stay connected.